दोस्तो रिषीकपूर और नीतु कपूर हमेज़ा ही बोलीवुड के एवरग्रीन कपल की लिस्ट में सुमार रहेंगे रिषीकपूर और नीतु कपूर की तरह आप आलिया भठ और रनवीर कपूर भी प्यार की नई दास्ता लिखने जा रहें हैं दोनों साधी के बंधन में बंद चुके हैं आज हम आपको नीतु कपूर और रिशी कपूर की शादी से जुड़ा एक इंटरस्टिंग किस्ता सुनाने जा रहे हैं रनवीर कपूर की पापा रिशी कपूर ने फिल्म बॉबी से बोलिवुड डेबू किया था इस फिल्म के बाद एक्टर रास्तुरात इस्टार बन गए थे रिशी कपूर की चार्मिंग परसनेटी से कई लड़कियों के दिलों को जीत लिया था लेकिन रिशी कपूर तो गोड़्जेस नीतु कपूर पर अपना दिल हार गए थे रिशी कपूर ने जब नीतु को डेट करना शुन किया तब वो एक सकस्पूल एक्टर थे दोनों एक दूसरे के साथ खास बोंडिंग शेर करते थे रिशी कपूर और नीतु कपूर ने 22 जनवरी 1980 में एक दूसरे संग सास फेरे लिये थे कपूर खांडान की इस शादी में देश के सासा दुनिया की भी नामचीन हस्तियां सामिल हुई थी लेकिन इस पीच कुछ ऐसा हुआता कि सब घबरा गए थे एक एंटर्यू के दोरान नीतु कपूर ने बताया था कि शादी के दोरान रिशी और वे बेहोश हो गए थे हालाकि दोनों के बेहोश होने के कारण अलग-अलग थे नीतु कपूर ने अपने इंटर्यूर में इस किस्से के बरे में बताया था उन्होंने कहा था मैं और रिशी कपूर अपनी शादी में बेहोश हो गए थे मेरा लहंगा बहुत है वीता और शादी में बहुत ज्यादा लोग भी थे मेरे लिए ये सब हैंडल कर पाना बहुत मुश्किल हो गया था मेरे पते रिशी कपूर लोगों के भीड देकर बेहोश हो गए थे रिशी कपूर घोड़ी चनने से पहले ही बेहोश हुए थे बात में जब हम दोनों ठीक हुए तब ही हमारी शादी पूरी हुई